Hello friends, welcome back to my YouTube channel Ram gk study. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे H P U B Ed first semester के पेपर फाइव की, जो है text reading and reflections. Paper भी आपका फोर्टी मार्क्स का रहेगा और इसमें तीन सेक्शन है। पहला सेक्शन कंपलसरी है, इसमें चार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, दो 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 नंबर के, और जो बाकी दो सेक्शन है वो सोलह सोलह नंबर के होंगे, उसमें आपको ऑप्शन मिलेगी। चलिए अब डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन वन में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया था, write a short note on report writing. इसमें भी दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, what is the role of letters in developing writing skill. C है इसमें, how will you assess the fluency in reading. D है, enlist the approaches to develop concept of grammar. अब सेक्शन बी है, इसमें जो पहला क्वेश्चन पूछा गया था, discuss the role of critical reading and thinking in developing the writing skills. इसमें और में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो है, differentiate formal and informal writing, illustrate the process of writing short story and speech. ये आपका सेक्शन बी था। सेक्शन सी में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया था वो है, discuss the different instructional approaches for developing concepts of spelling and punctuation. और मैं क्वेश्चन पूछा गया था, discuss the discuss and illustrate different approaches to response based study. Response based study पर ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें जिससे जब भी वीडियो अपलोड होता है तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.